ओम श्री महालक्ष्मी नमः। मार्गशीर्ष के महीने में हर गुरुवार को माँ लक्ष्मी जी की धूमधाम से पूजा होती है। कहा जाता है कि जो भी गुरुवार के दिन व्रत रखकर माँ लक्ष्मी जी की पूजा करता है, उस पर माँ लक्ष्मी जी की अपार कृपा बरसती है। उसके जीवन के सारे दुख, सारी कठिनाइयां दूर हो जाती हैं। इस व्रत में पूजा की तैयारी बुधवार की शाम से ही शुरू हो जाती है। बुधवार शाम से लेकर गुरुवार तक पूजा की धूम रहती है। हर घर के मुख्य द्वार से लेकर आंगन और पूजा स्थल तक चावल के आटे से घोल बनाकर सुंदर सुंदर रंगोली आकृतियां बनाई जाती हैं। इन आकृतियों में माँ लक्ष्मी जी के चरण चिन्ह विशेष रूप से बनाए जाते हैं। शाम होते ही माँ लक्ष्मी जी के सिंहासन को आम, आंवला या फिर धान की बालियों से सजाया जाता है। कलश की स्थापना करके फिर माँ लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है। पद्म पुराण में गुरुवार माँ लक्ष्मी जी के व्रत को सभी गृहस्थ जनों के लिए बहुत ही उत्तम बताया गया है। इस पूजा को पति पत्नी दोनों मिलकर भी कर सकते हैं। अगर किसी कारण आप पूजा खुद ना कर पाएं तो आप औरों से भी पूजा करवा सकते हैं, लेकिन आपको उपवास अवश्य ही करना चाहिए। अशुद्ध अवस्था में महिलाओं या कन्याओं को उपवास तो रखना चाहिए, लेकिन उस उपवास को गिनती में नहीं लेना चाहिए। अगर किसी दूसरी पूजा का उपवास भी गुरुवार को आए, जैसे गुरुवार का दिन बृहस्पति देवता को भी समर्पित है, तब भी आप दोनों व्रत एक साथ ही रख सकते हैं। इस व्रत में यदि आपके पास शाम को ज़्यादा समय नहीं है तो आप सुबह के समय भी विधि विधान से पूजा कर सकते हैं। दिन भर उपवास किया जाता है और रात में पूजा के बाद एक समय यदि आपकी सामर्थ्य ना हो तो आप शुद्ध सात्विक भोजन भी कर सकते हैं। वैसे कोशिश यही करनी चाहिए कि आप केवल फलाहार ही करें। इस दिन व्रत की कथा सुनाने के लिए आप अपने आसपास के लोगों को, रिश्तेदारों को या फिर घर के लोगों को भी आमंत्रित कर सकते हैं और उन्हें कथा पढ़कर सुना सकते हैं। गुरुवार के दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त से ही माँ लक्ष्मी जी की पूजा आरंभ हो जाती है। इसके बाद माँ लक्ष्मी जी को विभिन्न प्रकार के व्यंजनों का भोग लगाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि अगहन महीने के गुरुवार पूजा में माँ लक्ष्मी जी को हर गुरुवार को अलग-अलग व्यंजन का भोग लगाने से माँ लक्ष्मी जी की कृपा जल्दी प्राप्त होती है। तो इस पूजा को करने के लिए आपको पंडित जी की आवश्यकता नहीं होगी। यदि आपकी सामर्थ्य तो आप पंडित जी को बुला सकते हैं, लेकिन अगर आप ना बुला पाए तो आप खुद भी पूजा कर सकते हैं। हर कोई अपनी शक्ति और भक्ति और अपनी सामर्थ्य के अनुसार इस पूजा को कर सकता है। एक दिन पहले ही घर को गोबर से लीप लें और फिर गीले कपड़े से पोंछ लें। इसके बाद एक ऊंची चौकी पर या छोटी मेज पर आप थोड़े से गेहूं या चावल रखकर एक साफ सुथरे तांबे या पीतल के लोटे में जल भरकर उस लोटे को आप जो गेहूं या चावल का ढेर आपने बनाया है उसके ऊपर रखें। फिर जल में एक सुपारी, लौंग का जोड़ा, एक सिक्का और हल्दी की गांठ डालें। फिर कलश के ऊपर आप आम या अशोक के पत्ते सजाएं, 5 या 7 पत्ते आप रख सकते हैं। फिर कलश में आप नारियल रखें, जटा वाला नारियल यानी पानी वाला नारियल आपको स्थापित करना होता है। यदि आप नारियल स्थापित ना कर पाएँ तो आप बिना नारियल के भी पूजा कर सकते हैं।
कलश के मुंह पर मौली या कलावा बांधें और कलश पर आप स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। इसके बाद माँ लक्ष्मी जी की प्रतिमा या तस्वीर जो भी आपके पास है उनकी आप स्थापना करें। आपके पास लक्ष्मी जी की जो भी कथा है वो भी आप साथ ही चौकी पर रखें और इस प्रकार दीप जलाकर फिर पूजा प्रारंभ करें। माँ लक्ष्मी जी को तिलक लगाएं, उन्हें लाल चुनरी, श्रृंगार की सामग्री अर्पित करें, मंत्रों का जाप करें, श्री लक्ष्मी चालीसा का पाठ, श्री सुक्तम का पाठ करें। इसके बाद माँ लक्ष्मी जी की आरती करें और माँ लक्ष्मी जी को फलों का या दूध से बनी मिठाइयों का भोग लगाएं और फिर क्षमा याचना करें। दिन भर व्रत रखें। शाम को भी इसी प्रकार विधि विधान से आपको माँ लक्ष्मी जी की पूजा करनी है। बस आप हर गुरुवार को शाम के समय जो भी माता लक्ष्मी को अलग-अलग भोग लगाने का यदि आपने संकल्प लिया है या नहीं भी लिया है तो आप कोशिश करें कि हर गुरुवार को कोई अलग ही मीठा या अगर आप सेंधा नमक का सेवन कर रहे हैं तो सेंधा नमक से बना हुआ कोई व्यंजन का भोग लगा सकते हैं। तो शाम के समय ही आपको किसी व्यंजन का भोग लगाना चाहिए और क्षमा याचना करके फिर उसी को प्रसाद रूप में ग्रहण करके अपना उपवास खोलना चाहिए। हमेशा कोशिश करें कि जो शाम का प्रसाद है वो आप पहले किसी छोटी कन्या को दें, अपने घर के बड़े बुजुर्गों को दें, उनका आशीर्वाद प्राप्त करें और उसके बाद खुद प्रसाद ग्रहण करें। व्रत के दिन कोई भी ऐसा काम ना करें जिससे आपका व्रत खंडित हो जाए। अगर आपके घर पर कोई भी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति आए तो आप उसे खाली हाथ ना लौटाएं। खासकर कोई भी गरीब सुहागिन महिला यदि आती है तो आप उन्हें सुहाग की कोई भी सामग्री इस दिन उपहार स्वरूप दे सकती हैं। ऐसा करने से भी माँ लक्ष्मी जी बहुत प्रसन्न होती हैं। उत्तर दिशा की तरफ माँ लक्ष्मी जी का वास माना जाता है तो उत्तर दिशा की ओर मुंह करके आप माँ लक्ष्मी जी का आह्वान करें। ओम श्री महालक्ष्मी नमः इस मंत्र का कम से कम ग्यारह बार उत्तर दिशा की ओर मुंह करके आप जाप करें और अपनी जो भी आर्थिक समस्याएं हैं उसे दूर करने के लिए माँ से प्रार्थना करें तो आपकी जो भी मनोकामना है वो पूर्ण हो सकती है। उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके हमारे चैनल पर आज गुरुवार व्रत की कथा भी जरूर सुनिएगा।